Hello guys, welcome back to my channel Pummy beauty world. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगी। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं अंडर आर्म्स की wax, जिसमें मैंने रिका की वाइट चॉकलेट wax का यूज़ किया है। ये मेरे क्लाइंट की ग्रोथ है, थ्री मंथ की ग्रोथ है और ये मोस्टली रिका wax ही करवाते हैं। रिका wax करवाने से काफ़ी सारे बेनिफिट होते हैं। नंबर एक तो उससे हमारी स्किन की ब्लैकिश ठीक हो जाती है, जो हेयर गेन आता है काफ़ी लेट आता है और जड़ से हेयर्स निकलते हैं, यानी कि अंडर रूट तक निकल जाते हैं, ईजिली wax हो जाती है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं wax का प्रोसीजर। जब भी आप रिका wax का यूज़ कर रहे हैं तो आपने कुछ बातों का स्पेशली ध्यान देना है। चाहे आप कोई भी wax कर रहे हो, क्लाइंट की स्किन में मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। अगर आप मॉइस्चर में wax लगाएंगे तो wax करना मुश्किल हो जाएगा। पसीने वाली स्किन पर wax टिकेगी ही नहीं और wax करने भी जाओगे तब भी wax नहीं हो पाएगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान दें कि स्किन में मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। काफ़ी अच्छे तरीके से हमने मॉइस्चर चेक कर लिया है, इनकी स्किन में काफ़ी ड्राइनेस हो, हो रही थी। उसके बाद हमने यूज़ किया है टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर का यूज़ करने के बाद हमें याद आया कि प्री waxing जेल लगाना रह गया है, तो इसलिए हमने एक बार अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया है। Then use किया है हमने pre waxing gel. Pre waxing gel का मतलब होता है प्री मैंने पहले, waxing जेल मैंने रिका का एक प्री waxing जेल आता है जो कि waxing करने से पहले लगाया जाए तो wax बिल्कुल स्किन में अटकती नहीं है और ईजिली wax हो जाती है। यह अल्कोहल बेस्ड होता है, इसलिए आपको इसे लगा के एक मिनट के लिए छोड़ देना है। इससे स्किन ईजिली ड्राई हो जाती है और स्किन का मॉइस्चर लेवल भी कंट्रोल में आ जाता है और स्किन क्लीन भी हो जाती है। उसके बाद हमने यूज़ किया है टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर का लगाने से हमारी स्किन का मॉइस्चर लेवल काफ़ी अच्छे तरीके से कंट्रोल में आ जाता है। अब स्किन पर दो प्रोटेक्शन की लेयर चढ़ चुकी है ना, यानी एक प्री waxing जेल, दूसरा टेलकम पाउडर। Then हम यूज़ करेंगे wax. wax का यूज़ करने से पहले आपने wax के टेम्परेचर को ज़रूर देखना है, क्योंकि wax ना तो ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होनी चाहिए ना ही ज़्यादा ठंडी, यानी ज़्यादा पतली wax लगाएंगे तब भी नहीं हो पाएगी और गाढ़ी wax भी स्किन में स्टक हो जाएगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान दें कि आप ज़रूरत से ज़्यादा गाढ़ी wax भी ना लगाएं। हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से wax की एप्लीकेशन करनी है। अच्छे तरीके से wax लगा लें स्किन को टच करते हुए। Then आपने उसी डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप लगानी है और फिर स्किन को होल्ड करते हुए अच्छे तरीके से रब करें। स्किन को होल्ड करते हुए अपोजिट यानी उल्टी दिशा में waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके सारे के सारे हेयर्स निकल आए हैं।
आगे कर ले जूम थोड़ा।
रिका wax का यही बेनिफिट है, इसमें जो हेयर्स निकलते हैं अंडर रूट तक निकल आते हैं। ऐसा नहीं कि इसमें जड़ें रह जाती हैं या बीच में ही हेयर्स टूट जाते हैं, ऐसा कोई भी इशू रिका wax से नहीं होता। इसलिए इससे ईजिली इससे सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो जाते हैं। अब इनके नीचे के जो हेयर की डायरेक्शन है वो डिफरेंट है, तो हम वहाँ पर उसी हिसाब से wax की एप्लीकेशन करेंगे जैसे कि इनके हेयर की डायरेक्शन है। अब ये हेयर की डायरेक्शन नीचे की साइड गई हुई है तो हमने wax की एप्लीकेशन भी नीचे की साइड की है।
ऊपर की साइड कुछ हेयर्स रह गए थे तो वहाँ पर भी wax की एप्लीकेशन कर ली है, क्योंकि जब हम waxing स्ट्रिप का यूज़ करेंगे तो साथ ही साथ वह हेयर्स भी रिमूव हो जाएंगे। अच्छे तरीके से पहले ऊपर के हेयर्स निकाले हैं और अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है। Then अब हम नीचे की साइड लगाएंगे waxing स्ट्रिप को, अच्छे तरीके से रब करना है। क्लाइंट को भी स्किन होल्ड करने के लिए बोलना है, अगर ना करे तो आपने अच्छे तरीके से स्किन को होल्ड करके अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके सारी की सारी wax हो चुकी है। पर अगर कुछ हेयर्स रह जाते हैं तो आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि आपने पूरे में wax की रीएप्लीकेशन नहीं करनी, केवल उसी पार्ट में wax की रीएप्लीकेशन करेंगे, क्योंकि अगर आप सारे में wax की रीएप्लीकेशन कर देंगे तो ऐसे में हो सकता है कि क्लाइंट की स्किन पील हो जाए, क्योंकि rica wax का यही होता है, एक बार में तो rica wax हेयर लेके आती है। अगर आप इसकी टू या थ्री टाइम में रीएप्लीकेशन कर देंगे तो ऐसे में स्किन पील हो सकती है, ब्लड आ सकता है। तो आप इस चीज़ का स्पेशली ध्यान दें कि rica wax की रीएप्लीकेशन केवल उन्हीं हेयर्स पर करें जहां नीड हो, अदरवाइज़ सारे में रीएप्लीकेशन की करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके हेयर्स रिमूव हो गए हैं। प्रॉपर तरीके से हेयर रिमूव करने के बाद आपने यूज़ करना है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल को लगा के अच्छे तरीके से क्लाइंट को मसाज दे देनी है, क्योंकि wax करवाने के बाद पेन तो होता ही है, तो आप इस चीज़ का ध्यान दें कि काफ़ी अच्छे तरीके से मसाज दें। अगर आपके पास रिका आफ्टर waxing जेल हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर कोकोनट ऑयल से अच्छे तरीके से मसाज दे दें। अदरवाइज़ अगर आपके पास कोकोनट ऑयल भी ना हो तो कोई भी ऑयल यूज़ करके आप अच्छे तरीके से मसाज दे सकते हैं। काफ़ी अच्छे तरीके से मसाज देने से रिलैक्स मिल जाता है। कोकोनट ऑयल की मसाज देने से क्लाइंट की स्किन काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ हो गई है। वन साइड armpit waxing का प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद हम आ गए हैं सेकंड साइड। अब इनको काफ़ी स्वेटिंग हो रही थी, इसलिए हमने बहुत अच्छे तरीके से एक सूखे टिश्यू पेपर से स्किन को क्लीन कर लिया है। आपने इस चीज़ का ध्यान देना है कि वेटनेस में यानी गीलेपन में आपने किसी भी प्रोडक्ट को स्किन पर नहीं लगाना। बहुत अच्छे तरीके से क्लीन करने के बाद हमने देखा है कि इनके हेयर की डायरेक्शन सारी की सारी ऊपर की साइड है, तो इसलिए हमें पता चल चुका है कि wax की एप्लीकेशन भी उसी तरीके से होगी। अब हम यूज़ करने जा रहे हैं प्री waxing जेल, जो कि रिका कंपनी का होता है, काफ़ी अच्छा है। तो प्री waxing जेल हमने अच्छे तरीके से लगा दिया है और यह जल्दी ही ड्राई हो जाता है। अगर आप प्रॉपर तरीके से rica wax का यूज़ करते हैं तो rica wax से स्किन में ब्लैकिश बिल्कुल नहीं रहती, सारे के सारे हेयर्स ईजिली रिमूव हो जाते हैं और स्किन बिल्कुल स्मूथ एंड क्लीन हो जाती है। तो ये मेरी क्लाइंट जो हैं हमेशा rica wax यूज़ करवाती हैं, इसलिए इनकी स्किन इतनी नीट एंड क्लीन है। अब हम यूज़ करने जा रहे हैं टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर का यूज़ करने से भी हमारी स्किन का मॉइस्चर लेवल काफ़ी अच्छे तरीके से कंट्रोल में आ जाता है। टेलकम पाउडर का यूज़ करने से पहले आप क्लाइंट के हेयर की डायरेक्शन ज़रूर चेक कर लें। अब हमने देखा कि इनके सारे के सारे हेयर की डायरेक्शन जो है ऊपर की साइड है, तो wax की एप्लीकेशन भी हम ऊपर की साइड करेंगे। wax की एप्लीकेशन करने से पहले आपने हमेशा देखना है कि wax का टेम्परेचर कितना है। wax ना तो ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होनी चाहिए, यानी कि पतली पतली waxing wax भी नहीं लगाएंगे और ज़्यादा गाढ़ी wax भी नहीं लगाएंगे।
हीटर एक जन इधर ठेला है।
और अगर इतने ज़्यादा हेयर्स हैं, काफ़ी ज़्यादा हेयर्स हैं, तो आप इस चीज़ का ध्यान दें कि इतनी पतली लेयर पर waxing की स्ट्रिप नहीं खींचेंगे, अच्छे से थोड़ा भर कर wax लगाएंगे ताकि सारे के सारे बाल जो हैं wax में कवर हो जाएं और जब हम waxing स्ट्रिप लगाएं तो ईज़िली निकल भी जाएं।
जाना जल्दी जल्दी। स्पीड से। जल्दी जल्दी जल्दी। ले ले ले। उधर जाने में भी ना वैक्स इतनी देर में वो हो जाएगा स्टिकी सी।
wax की एप्लीकेशन हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से करनी है और waxing स्ट्रिप भी हेयर की डायरेक्शन से हिसाब से लगानी है और क्लाइंट को भी स्किन होल्ड करने के लिए बोलना है और स्किन को होल्ड करते हुए अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है।
आप स्किन को अच्छे से टाइट रखना पूरा कस के। मर गई वो।
देखिए कितने अच्छे तरीके से प्रॉपर सारे के सारे हेयर्स निकल गए हैं, अंडर रूट तक क्लीन हो गया है। कितनी अच्छी तरीके से रिका wax हो जाती है। और अगर आप रेगुलर wax करवा रहे हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली। जहाँ जहाँ एक्स्ट्रा wax लगी रह गई है वहाँ पर से भी हमने waxing स्ट्रिप से क्लीन कर दिया है। अब जो एक्स्ट्रा हेयर्स रह जाते हैं आपने केवल वहीं पर wax की रीअप्लीकेशन करनी है। प्रॉपर एक एक हेयर्स ईजिली इससे निकल जाता है। जड़ एक्स्ट्रा wax को उतारने के लिए हमेशा कोकोनट ऑयल का यूज़ किया जाता है। रिका wax की यही पहचान है कि इसे पानी से नहीं उतारा जा सकता। अगर आप मेरे चैनल पर firsttime विज़िट कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर armpit waxing से रिलेटेड, shaving से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thanks for watching.